अब आपका स्वागत है देखे फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए बहुत प्यारा सा डोर मैट बनाना मैं आपको सिखाऊंगी बहुत आसान तरीके से देखे ये मेरे पास मल्टी कलर की ये चुमी थी तो मैंने इसके ये ऐसे फाड के इसको मैंने इसके ये बना ली है पतली- पट्टी सी मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने कैसे बनाई है देखे आप ऐसे इसको देखे फ्रेंड्स ऐसे आप इसको खाड लेना को चुमी हमारे पास ऐसे ही पड़ी रहते हैं कोई यूज नहीं होता है इनका मैं आपको बहुत ही प्यारा सा दोर्मेट बनाना इन से खाऊंगी ये मैंने कुछ पहले फाड के ऐसे कर ली है सब्सक्राइब इसमें आपको बनाना आपको अब इसके नहीं गुए है यहां पर इसकी नोट लगातूंगी इस तरीक्टे से और इस में अब फंद्र दालू इदी कि ऐसे तेन चार पाँच छे साथ आत नुँ दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा सोला सत्रा तारा उनिस तीस इप्तिस बाइस तेर्स चोविस और यह पच्चिस देखें, मैंने पच्चिस अंदेश में डाल लिये हैं अब देखें, इसको बनाना बहुत ही आसान है गोल शेप में बनाऊंगी पहले भी मैंने एक वीडियो अपलोड की है वो मैंने स्क्वेर में बनाया है इसको मैं राउंड में बनाना सिखाऊंगी आपको वोगी इजी तरीके से यह देखिए हम इसको ऐसे बना लेंगे फरस्ट सलाई थोड़ इसी ध्यान से उतारना इसको हमने दोन्नों तरफ से उल्टा उल्टा ही बनाना है स्टार्टिंग देखना में कैसे करनी हूँ पूरे इसमें टोर मैट में कोई हमने इसमें नोट नहीं लगा नहीं यह ऐसे ही बनता जाएगा कलरफुल कर देखिए कर देखिए कर देखिए कर देखिए सारे ही फंडे हम ऐसे बन लेंगे प्रम लेंगी कर देखिए कर देखिए पुआ मुआ आओ बगi यूिब नही लाम मुआ को द lat बत्म मुआ हैं यहां पर हमारा पनफंदा खेक कूरा से बना लेंगे, जो हमारा बीच में खुल गया था अब हमने उल्टी तरफ भी इसको ऐसे ही बनाना है और यह जो हमारा है इसको हम इसमें ही लपेट लेंगे इसको हम इसके साथ इसके अंदर इसको लेके ऐसे राउंड राउंड कर देंगे तो हमारा यह अंदर ही चला जाएगा इसमें अब यह सेटिंड रो भी हमने ऐसे ही कम्प्लीट करनी है और आगे से मैं बताऊंगी कि हमारी इसकी राउंड शेप कैसे आएगी क्वाइगा जलाई शेण झाल झाल पूरी रों हमने ऐसे ही उल्टी उल्टी बनाके कम्प्लेट कर ली है और यह लास्ट वाले दागे को हम ऐसे पीछे करके और इसको ऐसे बनाना है हमें यहां पर फिर बहुत ही अच्छी लाइन बनती चली जाएगी अब फिर से हमें इसको ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाना है ध्यान से देखिए अब यह देखिए यहां पर हमने नोट निलगानी एक हमने जो चुनी कर लिया था उसका हमारा यह पटी खतम हो गई है तो हमें इसको कैसे करना है देखिए जब यह थोड़ी सी बच जाए तो आप इसमें इस सैटिंड वाली इसमें ऐसे डालके और इसको आप ऐसे ऐसे एक बार राउंड राउंड ऐसे गुमा देना और फिर से आप इसको यहां से पकड़ लेना तकि यह निकलेना और फिर से आप ऐसे इसको बना देना तो यह हमारा यहां पे हमने नोट नहीं लगानी पड़ेगी और हमारी दूसरी स्टार्ट हो जाएगी हमारा जॉइंट देखेगा भी नहीं और यह हमारी दूसरी स्टार्ट हो गए अब देखिए हमें क्या करना है यह पूरी रो हमने कंप्लेट कर ली बेस हमारा बनके तयार हो गया अब हम यहां से उपर से अपना इसको बनाना शुरू करेंगे जब हमारे पास एंड में दो फंदे बच जाएंगे तो अब हम यही से वापस टॉन करेंगे इसे गुमात इनकों छोड़ देंगे बनाएंगे लिए यही से हम वापस ऐसे उल्टे उल्टे बना के हम एंड तक जाएंगे बहुत ही सिंपल पैटर्न हो और आप ऐसे डोर मेट बनाऊगे तो बहुत ही अच्छा लगता और बहुत ही इसकी लाइफ भी लंबी रहती है और मार्किट के हम डोर मेट लेके आते हैं तो वह हमारे कुछ ताइम में खराब हो जाते हैं यह बहुत सोफ्ट बनेगा helps you get small पूरी करेंगे last वाले को हम ऐसे ढागा पीछे करके इसको हम ऐसे resist बहुत ही अच्छी किनारा हमारा बनता चिला जाएगा इसको हम इस साइड से ऐसे उतार लेंगे और आप हम फिर से वहां तक जाएंगे अब की बार हमने लास्ट के दो छोड़े थे अब की बार हम उसमें दो और एड़ कर देंगे वो तो हमें छोड़ने ही छोड़ने है उसके दो और छोड़ देंगे उसके पास के देखिए अब हम यहां तक बनाएंगे और अब हम यहीं से वापस से टन कर लेंगे तो इससे क्या हां हमारी यहां से हमारा यह गोल शेपीस की बननी शुरू हो जाएगी यह पूरा डोर मेट हमने ऐसे ही वनाना है यह मैं आपको एक बार कम्प्लीट करके इसको दिखाऊंगी फिर मैं इसको पूरा करके आपको दिखाऊंगी कि एंड में हमें क्या करना है यह अब एंड वाले काप हमेशा फंदेका आप ध्यान रखना धागा पीछे करके और इसको ऐसे सीधा बनाना है ताकि हमारा पूरा राउंड का यह किनारा बहुत ही अच्छा त्यार हो दिखाऊंगी इसको हम ऐसे घर लेंगे इस तुछ को अब हम आपने ऐसे बनाएंगे देखिए अब हम इसमें एक और एड़ करें लिए इसको देखिए हमें कैसे एड़ करना है जैसे हमने पै ले किया था ऐसे ही हमने इसमें एड़ कर देना है इसको ऐसे रखके और आप इसको ऐसे राउंड में गुल-गुल घुमा देना हमारा जॉइंट कंदर चला गया तो देखिए पहली बार हमने दो छोड़े उसके बाद हमने दो और फंदे छोड़े और अब की बार हम दो फंदे ये और छोड़ देंगे और हम यहीं से वापस बनाएंगे बहुत ही इजी है आप देखिएगा एक बार इसको ट्राइ जुरूर करना यह हमरो पूरी कंप्लीट करेंगे इसको हम तीछे करके और इसको हम सीधा बनाएंगे देखिए यह ऐसे कुछ हमारा किमारा बनके त्यार होगा दोनों तरफ से हमें यह उल्टा उल्टा ही बनाना है और देखिए कलरफुल बहुत ही अच्छा बनेगा आपके पास अगर प्लेन हो साड़ी हो प्रिंट में हो या प्लेन हो आप साड़ी का वीज को बना सकते हो देखिए हर बार हमारे इस रो में हमेशा दो फंदे हमारे कम होंगे दो पह लेकिए फिर किये दो अब फिर दो हमने किये अब हमने यह दो फिर करने है हम यहीं से फिर हम वापस है कि तरन करें यह देखिए कि यह हमारी शेप बननी स्टार्ट हो गई कि देखिए इधर से हो गया और इधर से इतना चोड़ा हो यह हमारी यहां पे राउंड में शेप बननी शुरू हो गई तो मैं इसको कंप्लीट करके यह दो दो करके मैं जहां तक एक बार कर देती हूं फिर में बताऊंगे आपको कि आगे हमेज में क्या करना है देखिए मैंने यह दो दो करके यह सारे कम कर दिये हैं अब देखना यह हमारे पास लास्ट के बचे हुए हैं तो हम इनको इसे बना देंगे अब देखिए अब हमारे सारे यह दो करके हमने पूरे कम कर दिये हैं अब देखिए यह रो हमने पूरी अब बनानी है उल्टी तरफ से भी उल्टी और सीधी तरफ से भी उल्टी इसमें हमें कोई फंदानी छोड़ना है इसको हमने ऐसे ही कम्प्लीट करना है अब तक अब हम इनको सब को बनाएंगे देखिए अगर आप दो कलर से बनाओगे तो हमारी एक ऐसे कली बनके त्यार हो जाएगी दो कलर का बनाओगे तो यह कल्यों वाला बन जाएगा मेरे पास यह मल्टी कलर की थी तो मैं इसको मल्टी कलर से बना रही हूँ देखिए यह हमने आप सारे ही बनाने है जो बीच में गैप दिख्रया बनाने के बाद यह हमारा नहीं दिखेगा फिर लास्ट वाले को भी हम से बना देंगे देखे यह पूरी रो अब हमने बना ली दिखना और यह हमारा ऐसे यह राउंड हमारा बनना शुरू हो गया अब देखे इस वाली रो को मैं आप एक बार पूर बताऊंगी फिर मैं इसको कम्प्लेट करकी दिखाऊंगे यह बी रो हमने पूरी बनानी है पूरी रो हमने ऐसे बनानी है और अगली रो में हम बनाएंगे तो फिर से हम दो दो का ऐसी गया पे करेंगे दो पहले दो छोड़ेंगे अगली रो फिर आएंगे एक उल्की एक शीटी बनाएंगे उसमें फिर हम दो छोड़ देंगे और हम यह करते-करते यह एंड तक आएंगे यह लास्ट वाला हमने ऐसे टर्न करके इसको ऐसे बनाना है तो देखिए यह हमारी यहां पर किनारे की ऐसे चोटी सी बनती जाएगी तो इससे बड़ी अच्छी फिनिशिंग आएगी ऐसे राउंड में तो देखना यह हमारा एक बन के कम्प्लीट हो गया अब हमने यह पूर अप भी ऐसे बनाना बना लो और मैं भी इसको कम्प्लीट करके उपर एंड में बताऊंगी कि इसको बंदे कैसे करना है देखिए देखिए मैंने इसको यहां से किया था स्टार्ट किया था इतना मैंने आपको बना के दिखाया था ऐसे सेम पैटर्न से मैंने इसको पूरा कर लिया है और देखिए मेरी बहुत यच्छी इसकी राउंड की गोल शेप आई है यह बन के ऐसे अब यह कंपलीट हो गया यह देखिए अब मैं इसको बंद करूँगी इसको हम बंद कैसे करेंगे जैसे हम अपने स्वेटर बंद करते हैं ऐसे ही हम इसको बंद कर देंगे पहले स्टार्टिंग में हम इसको दो का एक करेंगे फिर हम इसको इसमें डाल लेंगे और फिर से हम दो का एक एक करेंगे फिर से हम पंदे को इसमें डाल लेंगे और फिर से हम थोड़े से लूज रखना इनको कर देखना यहां पर बंद होना स्टार्ट हो गया फिर से हम इसको डाल लेंगे इसमें और इसे कर देखना यह हमारा संदेबंद होने शुरू हो गए आप थोड़ी से मोटी निडल लेना उसमें यह और भी अच्छा बनेगा मेरे पास मोटी निडल नहीं थी मैंने आठ नंबर के लिए हैं आपके पास अगर छे नंबर की हो साथ नंबर की हो तो उनमें यह डोर मेट बहुत ही अच्छा थोड़ा सा लूज लूज बनेगा अब मैं इसी को ऐसे ही इंपो सारे फंदे बंद करके आपको दिखाऊंगी मैं इसकी सिलाई के तो कि मैंने इसको इतना सील के इसको कम्प्लीट कर लिया है बंद करके मैं इसको पका करूंगी इसको हम इसमें से निकाऊं देगे हमारा इधर से बंद हो गया और इधर से हमने आज से स्टार्टिंग की थी सेम हमारा इतना ही बनके कम्प्लीट हो गया अब हम इसकी सिलाई करेंगे इसके बिल्कुल हमने इसे किनारे मिला के इसके ही वह ऐसे सिलाई कर रही है अब हम इसके हम अब हो गया है पीज़ टुचिता कि है झाल झाल इसको हम यहां से एक्स्ट्रा को हम काट देंगे एक्स्ट्रा को हम यहां से इसको काट देंगे इसको भी हम पक्का कर देंगे दोर्मेट हमारा सिल्के कंप्लीट हो गया अब यह जहां पर हमारा यह बीच में यह सरकल है मैं यहां पर एक यह पॉम पॉम लगा दूगे इसकी बहुत ही अच्छी लुक आएगी पिल्कुल बीच सेंडर में अच्छी को हम इसे पका कर देंगे इस दागे को में पका करके इसको में काट दोगे देखें यह हमारा बनने के बाद कुछ इस तरह से इसकी लुक आई है देखें बिल्कुल राउंड में वह ती प्यारा डोर्मेट बना है यह दोनों साइड से देखें यह उल्टी साइड से भी हमारा यह ऐसा दिखेगा और यह हमारा सीधी साइड से भी ऐसा दिखेगा तो फ्रेंड्स आप एक बार इसको जुरूर ट्राई करना और मुझे बताना कमेंट करके आप कोई डॉर मैट कैसा लगा तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पे नई हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट कर भी जुरूर बताना आप कोई डॉर मैट कैसा लगा मिलते हैं नई वीडियो में नए डिजाइन के साथ थैंक यू